नमस्कार दोस्तों, शाम की चाय के साथ आप इस तरह की रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आलू को उबाल लिया और उसको इस तरह से ग्रेट कर लिया। दोस्तों ध्यान देना, आलू गरम-गरम होना चाहिए। अब आलू को ग्रेट कर लिया है सारे आलू को और इसमें हम ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर से आलू बिखरता नहीं है तेल में, तो आप कॉर्नफ्लावर डालें या कॉर्न स्टार्च भी डाल सकते हैं। और इसमें हम ऐड करेंगे आधी चम्मच हम लाल मिर्ची और स्वाद अनुसार नमक। अब इसके बाद अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों शाम की चाय के लिए ये बहुत ही फटाफट बनने वाला नाश्ता है, तो आप लोग भी ट्राई कीजिए। अब अच्छे से मिला देंगे सभी चीज़ों को। दोस्तों इस रेसिपी को बनाना बहुत ही easy है। तो ये लीजिए, अब ये रेडी हो गया है। अब हाथों में थोड़ा सा हम तेल लगा लेंगे ताकि जो ये आलू है वो चिपके ना। तो अब अच्छे से इसका बॉल बना लेंगे इस तरह से, जैसे मैं बना रही हूँ। और इसी तरह से सारे बॉल बना लिए हैं मैंने। अब मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे इस तरह से। सारे बॉल को एक एक करके इस तरह से डाल देंगे और हमें तुरंत नहीं हिलाना है। अगर आप तुरंत तेल में डालने के बाद हिला देंगे चम्मच से या किसी चीज़ से तो वो बिखर जाएगा। सारे बॉल को कढ़ाई में डालने के बाद एक मिनट बाद आप हिलाइए तो नहीं बिखरेगा। अब इस तरह से देख लीजिए, एक मिनट हो गया मैंने सारे बॉल को इस तरह से हिला दिए हैं, उलट पुलट कर दिए हैं। तो अब ये देख लीजिए नहीं बिखर रहा है। तो इसी तरह से बना लेंगे और आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा बॉल बनकर रेडी हो गया है। अब ये रेडी है, हम इसको हम बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से देख सकते हैं। दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और आप भी इंजॉय कीजिए। शाम की चाय के साथ बहुत ही अच्छा नाश्ता है ये। तो ये लीजिए रेडी हो गया है। अब बॉल को बाहर निकाल लेंगे इस तरह से। देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना दोस्तों। तो इसी तरह से बना लेंगे और शाम की चाय के साथ इंजॉय करेंगे। तो दोस्तों आप भी बनाइए और हरी चटनी लाल चटनी के साथ खाइए, चाय के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा। खाने में बहुत टेस्टी है दोस्तों, तो आप लोग भी बनाइए। और दोस्तों अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसमें सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनेगा सूजी से भी। मैंने सूजी डालकर एक वीडियो बनाई हुई है इसी बॉल की, तो आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो का लिंक मैंने शेयर किया हुआ है, आप लोग वीडियो को ज़रूर क्लिक कीजिए और बनाइए नई नई रेसिपी। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए एंजॉय कीजिए। ओके।